हेलो गाइस दिस गुलनाशी इक बाल एंड वेलकम तो माइ यूट्यूब चैनल गुलिस्ट्री पॉइंट हमारा आज का टोपिक है टिंटरंस एबे टिंटरंस एबे एक पोयम है जो विल्यम वल्स वर्थ ने लिखी है आज हम इस पोयम के बारे में डिसकस करेंगे यह पोयम तिंटरंस एबे इस पोयम बाई विल्यम वल्स वर्थ ने लिखी गई है इस पॉबलिजट इन फर्स एडिशन आपको लिरिकल बैलेट का टोपिक कवर कर वाया है लिरिकल बैलेट में चार एडिशन है 17 first edition जो है published हो था 1798 में, second edition published हो था 1800 में, third edition 1802 में और fourth edition 1805 में published हो था ठीक है तो जो Tintans Abay है William Wordsworth की, यह Tintans Abay जो first edition था 1798 वाला उस वाले में published हुई थी The full name of the poem Tintans Abay is Lines Composed a Few Meals Above Tintans Abay इसका जो पूरा नाम है वो क्या है Lines Composed a Few Meals Above Tintans Abay ठीक है इसका पूरा नाम यह है The poet William Wordsworth visited Tintans Abay in the summer 1793 देखे इसमें जो Tintans Abay है इसमें जो point William Wordsworth जिन्होंने इसको लिखा है वो Tintans Abay के बारे में बताते हैं पहले William Wordsworth Tintans Abay गूमने जाते हैं 1793 में इसमें पहले जब जाते हैं समर में गर्मियों की गर्मी में वह 1793 में टिंटेंसा भी गूम रहा जाते हैं अपनी बहुत बहुत खुन खराबार हो रहा था इन्नोसेंट पीपल को मारा जा रहा था तो उससे बहुत परशान होकर विल्यम वर्डसबर्थ अपने होम टाउन वापस आते हैं तो वह अपनी मेंटल पीस के लिए कहीं गूमने जाते हैं तो वह कहां जाते हैं टिंटर्ण एवे गूमने जाते हैं इन दसमर 1793 में जब उनक उनकी उम्र मतलब पहले 1793 में फिर पात साल बाद भूमने गया हैं वह वहां पर 13 जुलाई 1798 में जब उनकी उम्र लगभग 28 साल हो चुगी थी इट इस कंसिड़र्ड वन फ़ फाइनेस्ट पॉयम वर्डसबर्थ यह विल्यम वर्डसबर्थ की फाइनेस्ट पॉयम में मा इस पॉयम में 160 लाइन से देखें यह चोटे-चोटे पॉयंट्स में आपको इस वीडियो में कवर करा रही हूं अगर ग्रेजुएशन के स्टूटेंट्स है तो ग्रेजुएशन में अब्जेक्टिव कोश्चन में यह सब आ सकते हैं आसान कोश्चन जैसे पूछ लिया कि इस पॉयम में लगबग 160 लाइन है यह आपको याद रखना है अब्रीक इस पज़की को बाइन है यह आत्युतुरहिस ओंग 5000 आपenser बहर्द है यह दो भकश नगजुब ग्राइन या वियम ग्राइनन सुसी उश्ड 》 एंनल्हें व्रिछी यह ईह किसे लिए फॉयम है और ओ Видिक स्टूश पॉिष जैस्वास आफ़् इसञेशेन जाने प्रफेक्ट में अपी बाज सवाच मुझक जाने। कषिछ प्रेशन्ट के चाहिए यह एक एक में स्वाइन को ड़ लुष में दो पॉयम तो इतो कम् पोंपॉस्ट यह जो पोयम है जब वलेम आस वैंच को श्टं dot आनम्य में गोहम झाते हैं तो तब तक कोई पॉयम नहीं लेखते हैं लेकिन pension हैं जो जो अपने मांड में जो है mental peace मिलती है यानि कि उनको वहाँ पर जाकर natural चीज़े देखकर उनको शान्ती मिलती है तो the soul of nature प्रकृति की आत्मा and the river Y और नदी का नाम है Y and its surrounding और इसके चार और की चीज़े inspire the poet inspire करती है प्रेरित करती है the poet कवी को to compose a present poem यह poem लिखने के लिए मतलब जो जब भूमना जाते है तो वाई नदी के surrounding चारो तरफ का जो वातावरान है और नेचर है वहाँ का तो यह और वाई नदी यह सब जो है विल्यम वर्सपर्थ को टिंटर्स एबे लिखने के लिए inspire करती है the Y is a great welsh river वाई नदी जो है एक great welsh river है it flows through a mountain यह एक परवत से गिरती है then descends into the valley of Y और तब वाई नदी के घाटी में गिरती है वर्सपर्थ फर्स्ट विजिटेट अपर बैंक्स ओफ दर रिवर वाई इन अज ओफ 23 in 1793 विल्यम वर्सपर्थ सबसे पहले जब जाते हैं गूमने 1793 में तो अपर बैंक्स ओफ दर रिवर मतलब नदी के ऊपरी किनारे पर जाते हैं वाई नदी के ऊपरी किनारे पर जाते हैं जैसा कि मैंना आपको बताया है the point returned from France in 1792 जैसा कि मैंना भी आपको बताया है the point 1792 में फ्रांस से वापस आते हैं he had seen the rain of terror in France उन्होंने जो है फ्रांस में बहुत ज्यादा भे का शासन देखा था the killing of innocent people in France disturbed the calm of his mind and he was in search of mental peace जब innocent people को वहाँ पर William Wordsworth ने मरते हुए देखा तो उनकी मन की शांती calm of mind जो है उनकी disturbed हुई तो इसलिए वह mental peace की तलाश में थे the beauty and solitude of these visits around Tintans gave him a great peace जब वो Tintans ever घुमने जाते हैं तो उस वहाँ के वातावरान से वहाँ के नेचर से William Wordsworth को mental peace मिलती है letter बाद में the memories of this visit gave him a great peace and joy बाद में इसकी जो memories यादें of this visit इस यात्रा की जो यादें हैं gave him वो उनको देती है great peace and joy उन भो शानती और आनन्द the poet says कभी कहते हैं no poem of mine was composed under circumstances more pleasant for me to remember than this कभी कहते हैं कि no poem of mine मेरी कोई सी भी कभी था was composed under under circumstances पर स्थितियों के under composed नहीं की गई थी more pleasant for me मुझे बहुत आनन्द है या मैं बहुत खुश हूँ to remember than that is इसको याद करकर the first twenty lines of the poem contains the description of the beauty of the river why जो फर्स्ट चुरू की बीस लाइन हैं उनमें विलियम मर्सवर्थ टिंटन्स एबे की तारीफ करते हैं उसकी तारीफ का वरान करते हैं it may be called the first stage of his love for nature यह उनके नैचर के लिए प्रेयम का first stage कहा जाता है there are one sixty lines in the poem लगभग कवीता में 160 lines है and all is written in black words और सारी line है जो all are written in blank words blank words में लिखी गएंगें in this poem इस कवीता में the poet expresses कभी express करते हैं the thought of two different periods two different periods के विचारों का it is called the double exposure technique यह double exposure technique के नाम से जाना जाता है देखिये exam में आ सकता है double exposure technique क्या होता है तो अगर poet present or past के बारे में लिखता है they say in this poem the poet expresses the thought of two different periods अगर दो different periods के बारे में poet लिखता है तो उसको double exposure technique कहा जाता है इन इत इसमें the poet ducks opposed two separate period of time the past and present इसमें two separate time को poet express करता है past को भी और present को भी डॉक्टर मिस्स एलन ब्रॉक्वे describes this poem of wordsworth as the high water mark of romantic poetry romantic poetry जो डॉक्टर मिस्स एलन ब्रॉक्वे है वो डिस्क्राइब्स वर्न करती है इस poem इस कवीता का of wordsworth wordsworth की is the high water mark of romantic poetry romantic poetry का एक high water mark के रिख में तो यह थी हमारी आज की वीडियो टिंटरंस एबे के बारे में I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी मैंने अपनी पुरी कोशिश की है कि टिंटरंस एबे के बारे मैं आपको पुरी जान कारी दूँ और वह मैंनी की है अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें और लास्ट में मैं आप लोगों से कुछ कोशन्स पूट अप करना चाहती हूं मैंने विलियम वर्सवर्थ की बायोग्राफी पर भी एक वीडियो अप्लोड की है और लिरिकल बैलेट पर भी वीडियो अप्लोड की है और टिंटरंस एबे पर ये वीडियो अप्लोड कर रही हूं इसी से रिलेटिट मैं आपसे कुछ कोशन्स पूट अप करना चाहती हूं तो आप देखिये फर्स्ट कोशन है दर लॉंग ऑटबाय ग्राफिकल पोयम ओफ वर्सवर्थ इस विलियम वर्सवर्थ की लंबी ऑटबाय ग्राफिकल कल पोयम कौन सी है कौन सी है देखे तप रिल्यूड है दप रियूड है ते टिंटरंस एब है इमोर्चालिटी और या नव तीज देखे मैंने अपनी एक वीडियो में अपलोड किया दप रियूड देखे उसमें क्या है दप रियूड एक ऑटोबायाफिकल प्याम है विल्यम वल्सवर्थ की विलियम वल्सवर्थ ने प्रेल्यूड में अपनी लाइफ के पूरी इवेंट्स को लिखा कर जब तक की बाते लिखी हैं जब तक की वो जीए हैं तो यह एक ओट्यू बाफिकल पोया में ठीक है यह मैंने आपको लिए वीडियो अप्लोड की है ता प्रेल्यूड पर अगर अपने नहीं देखी है तो डेस्क्रिप्शन में मैं लिंक शेयर कर रही हूं आप देख सकते हैं नेक्स्ट कोशन है बिलेम वर्टसबथ वज ग्रैट लवर ओव विल्बाफ किस चीज़ के प्रेमी थे हैं नाचर के रूरल लाइफ के अर्बन लाइफ के या फ्लॉस्फिक हैं तो आपको पता है कि विल्यम मोर्टसबथ को प्रीस्ट अफ नाचर भी कहा जाता है वार्षीपर ओ नाचर भी क तो इसका सही ऑप्षिन क्या है आंसर नंबर फास्ट नेक्ट कोशन है तो इच पीर डिट बिलियम वाल्सवर्थ ब्लॉंग विलियम वाल्सवर्थ किस पीरियोड से ब्लॉंग करते थे 16th संचुरी से 18th संचुरी से 19th संचुरी से वो जो है इन्होंने उस टाइम पर लेड्निंग फ्लासिकल वोट्री थी तो इन्होंने जो है रोमेंटिक पिरियोड का जो है आविशकार क्या लिरिकल बैलड लेकर नेक्स्ट है वाल्सवर्थ वस ग्रैटली इंफ्लॉंग वाल्सवर्थ किस चीज़ से पिरभावित थे फ् लेंट्री वाल्सवर्थ वह जहांग अपना फिरजय जाते हैं तो हो किसके साथ थे देखे डोर्थी उनकी बेहन का नाम है जूडी फ्लैक के साथ झाल मेंडिः पैस्ट फ्रैटली तो बैलोड को फब्लिश करवाया था यहां कि विल्यम वर्टतने और एस्ट इक बोरिड को लिगा था तो विल्य-वार्टस वर्थ ते कुसों गई रिश्प स्पक्रडानीके words पार्ट को रहा है धी तो राइट आंसर क्या हूँ ए डॉरती नेक्स्ट क्वेशन है विलियम वर्ड़ वर्थ वास बॉर्न इन विल्यम वर्ड़ कब पैदा होए थे 1730 में, 40 में, 60 में या 70 में तो ये भी मैंना आपको बताया है William Walsworth की बायोग्राफी देख लीजे आप William Walsworth 1770 में पैदा हुए थे Next है the poet describes duty as the strict of the voice of God देखिए William Walsworth describes word and करते हैं duty as the strict daughter इसका जो सही answer है daughter करतव ये जो है एक strict daughter है of the voice of God भगवान की आवाज का Next है William Walsworth William Walsworth died in William Walsworth की मरत्यू कब हुई थी तो William Walsworth कब मरे थे 1850 में देखिए William Walsworth जो है 1850 में मरे थे और इनका जन्म का भवा था 1770 में तो ये थी हमारी आज की वीडियो और ये थे जो questions इसी से related थे जो मैंने आपको पढ़ाया है I hope वीडियो आपको पसंद आई हो और आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें बाई